हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने study channel study with at the rate P में। आज हम, आज से हम एसएससी के सभी एग्जाम के लिए एक एक वीडियो डेली डालते रहेंगे। तो जो भी तैयारी करते हैं एसएससी के स्टूडेंट, वो वीडियो देखेंगे तो उनको फ़ायदा मिलेगा। मैथ के लिए ही स्पेशली क्वेश्चन होंगे। तो पहले आज हम समझेंगे, इसमें सब क्वेश्चन आते हैं, पूछे जाते हैं कि सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है। ऐसे क्वेश्चन पूछे तो छाटने के लिए आता है सबसे बड़ी भिन्न कौन सी है। तो सबसे पहले पार्ट क्या करते हैं हम जल्दी सॉल्व करने के लिए, पहले देखते थे अंश और हर के बीच का अंतर यदि समान है, यदि अंश और हर के बीच का अंतर समान है तो जो संख्या बड़ी होगी वही संख्या बड़ी बड़ी कही जाएगी। तो देखो छः और एक के बीच का अंतर एक, पाँच और छः के बीच का अंतर एक, सात और आठ के बीच का अंतर एक, चार पाँच के बीच का अंतर एक। जब अंतर समान है तो जो बड़ी संख्या होगी वही संख्या हमारी क्या होगी, बड़ी होगी। तो इसका आंसर क्या होगा, सात बटे आठ संख्या जो होगी हमारी सबसे बड़ी भिन्न हो जाएगी। अब यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर इनके बीच का अंतर कितना है, पाँच का, इसके बीच का अंतर कितना है, दो का, इसके बीच का अंतर कितने का, एक का, इसके बीच का भी अंतर कितने का है, एक का। जब ऐसी स्थिति फंसे तो हम अंतर समान कर लेते हैं। देखो इनके बीच का अंतर एक का, इनके बीच का अंतर एक का, इनके बीच का अंतर दो, तो इन दोनों दो पाँच का अंतर लेंगे तो लासा में कितना मिलेगा, दस। तो जब लासा दस मिलेगा तो क्योंकि पाँच और दो और एक का लासा कितना होगा, पाँच दो एक का लासा होगा दस। तो हम लासा के करके लिए बराबर कर ले रहे हैं, और बराबर करना तो केवल ऊपर से ही गुणा करना, नीचे में नहीं गुणा करना, क्योंकि नीचे में भी तो सेम संख्या गुणा हो जाएगी। तो हम इसमें गुणा करेंगे तो दो, इसमें हम करेंगे दो दस से गुणा, तो ये हो जाएगा दस से गुणा दस दूना बीस। इसमें गुणा करेंगे दस से तो क्या हो जाएगा, दस इक्कन दस। इसमें, इसमें गुणा करेंगे तो ये दस दूना बीस हो गया, पाँच दूना दस नहीं, इसमें हम हर बार वो सामान करने के लिए पाँच है तो दो से गुणा करेंगे, दो दूनी चार हो जाएगा, इसमें इसमें हो जाएगा चार, इसमें दो है तो दो पंचे दस मतलब पाँच हो जाएगा, पाँच इक्कन पाँच। इसमें दस से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस से दस पचे पचास, दस पचे पचास हो जाएगा। इसमें दस से गुणा करेंगे तो कितना, दस तिया तीस हो जाएगा। अब इसमें कौन सी भिन्न बड़ी है, तो इसमें भिन्न जो है पाँच बटे छः बड़ी है। कौन सी भिन्न बड़ी है, ये पचास, पचास संख्या बड़ी है, तो पचास किसमें आया था, इसी में तो आया था, ये वाली में भिन्न हमारी क्या होगी, बड़ी होगी। इसका आंसर आ जाएगा पाँच बटे छः। फिर से देखो हम बता दे रहे हैं, सबसे बीच पहले हमने क्या किया, अंतर किया, तो इनके बीच का पाँच अंतर आया, इसके बीच का अंतर कितना आया दो, इसके बीच का अंतर एक, इसके बीच का अंतर एक, तो पाँच दो एक एक, तो इसका हमने लासा ले लिया, लासा आया है, एलसीएम जो आया है इसका वो आया है दस, तो यहाँ पर पाँच है तो दो से गुणा, यहाँ पर दो है तो पाँच से गुणा, यहाँ पर एक है दस से गुणा, यहाँ पर एक है तो दस से गुणा, इसमें भी दस से गुणा, इसमें भी दस से गुणा। तो ये गुणा करेंगे तो ऊपर वाले लिखना, नीचे वाले नहीं लिखना। तो दो दूनी चार, पाँच इक्कन पाँच, दस पचे पचास और दस तिया तीस। इसमें बड़ी कौन संख्या कौन सी, पचास है, तो पचास हमने ये वाला आया तो यही संख्या हमारी क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। ऐसे तीसरे क्वेश्चन के लिए देखेंगे, तो तीसरे क्वेश्चन में जैसे इसे ये है, इसका मान निकाल लेंगे पहले, या फिर ये याद रखो जिस संख्या पर न्यूनतम बार होगा, दशमलव के बाद में जिस संख्या पर न्यूनतम बार होगा वही संख्या हमारी सबसे बड़ी संख्या कहलाएगी। तो स्पेशली ये संख्या हमारी बड़ी हो जाएगी जिस संख्या पर न्यूनतम बार होगा। लेकिन इसको करके देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर इसको हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट नौ दशमलव हटाएंगे तो नीचे दस हो जाएगा, तो नौ बटे दस हो गया। इसमें हमने बताया था नौ बटे और नौ पाँच बार हटाएंगे तो नौ, नौ एक नौ मतलब एक आ जाएगा। इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, नौ बटे नब्बे आएगा। इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, जीरो नौ बटे निन्यानवे, यही तो आएगा। काटेंगे एक बटे ग्यारह, मतलब एक बटे ग्यारह आ जाएगा। इसका कितना आएगा, एक और दस, एक बटे दस आ जाएगा। तो एक बटे दस, एक बटे ग्यारह, एक आया, इसमें नौ बटे दस आया, तो कौन सी बड़ी संख्या यही है, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, बड़ी भिन्न हो जाएगी। तो सीधे सीधे हल करने का मतलब हमने इसको चेंज कर लिया है, उसी के बाद में डायरेक्ट देख लेना। फिर ये वाला क्वेश्चन ऐसे ही हल करेंगे तो जैसे लिखा है आठ बटे पंद्रह, चौदह बटे तैंतालीस। अब इसमें देखो लास्ट कितने कितने का अंतर है, आठ सात पंद्रह, सात का है, इसमें चौदह और नौ चार तेरह मतलब उन्नीस का अंतर है। इसमें कितने का अंतर है, इसमें अंतर है सात छः तेरह, छः का अंतर है। इसमें कितने का अंतर, ग्यारह दो तेरह, दो का अंतर। जब अंतर बड़ा पड़ जाए तो इस परसेंट में वैल्यू निकाल लेना है। किसमें वैल्यू निकालना है, परसेंट में। परसेंट में वैल्यू निकालने का फ़ायदा ये रहेगा कि हमें मालूम हो जाएगा कि अप्रोक्सीमेट कर लेना। तो आठ बटे पंद्रह को हम परसेंटेज में वैल्यू नीचे निकाल रहे हैं, ध्यान देना कौन सा नीचे निकाल रहे हैं, था आठ बटे पंद्रह, आठ बटे पंद्रह और था चौदह बटे तैंतीस और थी सात बटे तेरह और ग्यारह बटे तैंतीस। सौ से गुणा कर देना, परसेंट में वैल्यू निकालना, सौ से गुणा, सौ से गुणा और इसमें भी सौ से गुणा। अब गुणा करेंगे तो पंद्रह से पंद्रह चक्कू साठ, पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ती एक सौ पंद्रह छक्का नब्बे, छः पॉइंट में लगभग मान जाएगा। तैंतीस तिया तेरह तिया उनतालीस, तेरह तीन तेरह चक्कू बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, छंगड़ा तेसती इक्यानवे, सात बार में लगभग में, और सात पॉइंट पाँच के आसपास जाएगा। तैंतीस तिया लगभग में ये भी तीन बार में जाएगा। अब इसकी गुणा कर लेना, आठ छंग अड़तालीस, आठ छंग अड़तालीस, चौदह तिया बयालीस और सात सत्ती उनचास, सात सत्ती उनचास और एक क्या हो जाएगा पचास, सात सत्ती उनचास एक पचास हो जाएगा, लगभग में उनचास आएगा, ग्यारह तिया तैंतीस। तो इसमें वैल्यू कौन सी सबसे बड़ी वैल्यू आएगी, तो इसमें कौन सा मान आया बड़ा, तो ये मान आया है सबसे बड़ी भिन्न कौन सी आई है उनचास, तो यही उनचास आया मान, क्योंकि सात सत्ती उनचास, बाकी आठ छंग अड़तालीस, चौदह तिया बयालीस, सात सत्ती उनचास, एक पचास और ग्यारह तीन तैंतीस। तो ये हमारी क्या हो जाएगी, सात बटे तेरह हमारी क्या हो जाएगी, सबसे बड़ी। इसमें छोटी भिन्न कही जाए तो छोटी भिन्न कौन सी हो जाएगी, तो छोटी भिन्न के अनुसार कौन सी भिन्न मान सही हो जाएगा। तो यदि इसके अकॉर्डिंग मान निकालेंगे तो तैंतीस वाला छोटा मान है, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ग्यारह बटे तेरह छोटी भिन्न हो जाएगी। लेकिन।